Hi friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन अंगारा रेसिपी। ये रेस्टोरेंट में बहुत ही पॉपुलर है, हम लोग बाहर जाके इसको खाते हैं, लेकिन आज हम इसे घर पे बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से और एकदम चिकन जूसी होगा। इसकी ग्रेवी एकदम थिक गाढ़ी वाली ग्रेवी आज हम बनाएंगे, मसालेदार चिकन बनेगा और यकीन मानिए इतना टेस्टी बनेगा कि आप इसको एक बार बनाएंगे तो बार-बार बना के खाएंगे। हाईली रिकमेंडेड है, एक बार आप इसको ज़रूर बनाएं। इस मेरी रेसिपी को फॉलो करके आपको मज़ा आ जाएगा और अगर आपके गेस्ट आए तो आप उनकी तारीफ़ बटोरते नहीं थकेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें अच्छे अच्छे वीडियो के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आधा किलो चिकन मैंने लिया है और उसको अच्छे से धो के मैंने बाउल में रख लिया है। तो एक मसाला हम तैयार करेंगे। पैन में मैंने लिया है दो टेबल स्पून साबुत धनिया, एक टेबल स्पून ज़ीरा, तीन साबुत लाल मिर्चें, वन टेबल स्पून काली मिर्च, एक बड़ी इलायची और इसके साथ ही मैं ले रही हूँ छः छोटी इलायची। और अब मैं लूँगी लौंग, पाँच से छः आप लौंग ले लें, एक दालचीनी का टुकड़ा एक इंच का और एक तेज़पत्ता। इस सबको हम दो मिनट रोस्ट कर लेंगे ताकि इसका मॉइस्चर हट जाए और ये अच्छे से ड्राई हो जाए, रोस्ट हो जाए, ताकि ये ग्राइंड हो पाए। तो देखिए मैंने इसे रोस्ट कर लिया, अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। दरदरा ही पीसना है हमें इसे, बहुत फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। तो चलिए इसको मैं पीस के लाती हूँ। देखिए इस तरीके से हमें इसको पीसना है। तो अब हम सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे। वन टीस्पून नमक डाला है मैंने इसमें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं अगर आप तीखा कम खाना चाहते हैं। साथ ही मैंने इसमें डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट, दो टेबल स्पून भर के मैंने इसमें डाला है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ जो हमने मसाला ग्राइंड किया था वो पूरा मसाला हम इसमें डाल देंगे, पूरा यूज़ करेंगे। और अब आधा कप दही इसमें डाला है। बहुत खट्टा दही नहीं लेना है, नॉर्मल फ्रेश दही आपको लेना है। वो आधा कप लिया है मैंने इसमें। बहुत ज़्यादा पानी ना हो दही में, ये ध्यान रखिएगा। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं हम और इसको कम से कम एक से दो घंटे हम मैरिनेट करेंगे। और अगर आप चाहें तो रात भर भी इसको मैरिनेट कर सकते हैं, फ्रिज में रख दीजिए। तो चलिए एक पेस्ट और बनाएंगे। दो मीडियम साइज़ प्याज को ब्राउन कर लिया था मैंने और आठ से दस बादाम और आठ से दस काजू लिया मैंने और एक पेस्ट तैयार कर लिया है हमने। साथ ही तीन टमाटर लिए मैंने, धो लिया और इसको डंठल हटा के हम इसको भी मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे और इसकी एक प्यूरी तैयार कर लेंगे इस तरीके से। तो चलिए गैस पे चढ़ा दिया था और उसमें आधा कप ऑयल, रिफाइंड ऑयल मैंने गरम कर लिया था और उसमें अपना मैरिनेट किया हुआ चिकन डाला है। बस मैंने इतना ही किया है, सॉरी कैमरा ऑन नहीं था। तो बस ऑयल गरम किया है आधा कप और मैंने चिकन मैरिनेट किया हुआ वो इसमें डाल दिया और इसको अब धीरे धीरे हम भून लेंगे।
मीडियम फ्लेम पे। साथ ही मैं इसमें फ़ूड कलर डाल रही हूँ, ऑरेंज फ़ूड कलर। रेस्टोरेंट में जो बनाते हैं चिकन की रेसिपी उसमें थोड़ा कलर डालते हैं, वही फ़ूड कलर मैंने डाला है। ये बिल्कुल आप स्किप कर सकते हैं अगर आप अवॉइड करना चाहते हैं कलर। इसको मैंने भून लिया है चार से पाँच मिनट तक, तो देखिए इसका पानी भी कम हो गया है और ऑयल भी सेपरेट हो गया है। हम इसको दो मिनट ढक के पकाएंगे ताकि इसका जो चिकन का पानी निकल रहा है अपने मॉइस्चर में थोड़ा गल भी जाएगा। तो देखिए दो मिनट बाद मैंने खोला है, चिकन भी हमारा सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट गल चुका है, ये देखिए। और इसका ऑयल भी सेपरेट हो गया है, मॉइस्चर इसका बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो इसको हम अच्छे से चला लेते हैं, भून लेते हैं ताकि इसका जो भी और पानी बचा हो वो भी सूख जाए। अब हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी, वन टेबल स्पून हाथ से मल के इसको मसल के ऐसे डाल देंगे। इसका काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है चिकन में। और अब हम डालेंगे टमाटो प्यूरी, जो हमने तीन टमाटर की प्यूरी बना के रखी थी वो हम इसमें अब मिला देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसको भी हम गलने तक इसको ढक देंगे और अपने ही टमाटर में जो थोड़ा बहुत चिकन रह गया है गलने के लिए वो इसी में गल जाएगा। तो हम इसको थोड़ा मिक्स कर देते हैं और इसको ढक देंगे दो मिनट के लिए। अब देखिए मैंने दो मिनट बाद खोला है तो अच्छे से टमाटर का मॉइस्चर भी ख़त्म हो गया है, अच्छे से सूख गया है और चिकन हमारा ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाला एकदम भुन गया है। तो ये मैंने लो फ्लेम पे किया था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बादाम, काजू और प्याज का जो पेस्ट हमने तैयार किया था, तली हुई प्याज का, वो हम इसमें मिला देंगे। और इससे ग्रेवी में एक थिकनेस आएगी, फ्लेवर तो बहुत अच्छा होगा ही, साथ में ग्रेवी में एक थिकनेस आएगी। जो आप देखते हैं रेस्टोरेंट में ग्रेवीज़ एकदम थिक होती हैं, टेस्टी होती हैं, तो वो इसी से आती हैं, तो आप इसको ज़रूर डालें। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि काजू और बादाम का जो पेस्ट होता है वो नीचे लगने लगता है। अगर आप उसको ना चलाएं बार बार या उसमें थोड़ा पानी ना मिलाएं तो वो नीचे जलने लगता है। तो इसमें एक ध्यान आपको रखना है, इसमें थोड़ा पानी डालना है और बीच बीच में ज़रूर चलाते रहना है। तो आप देख लें आपको जितनी ग्रेवी गाढ़ी या पतली रखनी है वो तो उसी हिसाब से आप इस टाइम इसमें पानी मिला दें। और आप नमक मिर्च भी टेस्ट कर लें, अगर आपको कुछ कम ज़्यादा लग रहा है तो आप उसमें मिला सकते हैं। तो देखिए मुझे थोड़ी थिक ग्रेवी रखनी थी, इसलिए मैंने पानी थोड़ा मिलाया है। आप अपने हिसाब से ग्रेवी जैसी रखनी हो वैसे रख दें और इसको भी ढक देते हैं, क्योंकि जो पानी हमने डाला है वो अच्छे से पक जाए चिकन के साथ। तो दो मिनट हो गए, देखिए अच्छे से हमारा चिकन एकदम तैयार है और ये बिल्कुल टेंडर हो गया, अच्छे से गल भी गया है। तो ये देखिए हमारा चिकन एकदम तैयार है। आप ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हैं, इसमें थोड़ी गाढ़ी ग्रेवी अच्छी लगती है इसलिए मैंने थिक रखी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया, इसको मिक्स कर देंगे। और इसके बाद इसका सबसे इम्पॉर्टेंट मेथड, जो सबसे इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है वो अब हम करेंगे, जो इसके नाम को मेंशन करता है चिकन अंगारा। एक अंगारे को, कोयले को हमने बहुत गर्म कर लिया है गैस पे और अब एक फॉयल की कटोरी बना के उसमें हम रख देंगे और इसमें डाल देंगे ऑयल या घी डाल सकते हैं आप। इसको जल्दी से हम ढक देंगे ताकि इसका सारा जो धुआं है, इसका जो पूरा रस्टी फ्लेवर है वो चिकन में आ जाए। इसी से जो इसका फ्लेवर चेंज होता है और बहुत ही शानदार इसका फ्लेवर आता है। चलिए अब अंगारे को हम हटा देंगे, फॉयल की जो कटोरी बनाई उसको बाहर निकाल देंगे और इसको थोड़ी देर ढक देंगे ताकि जो कोयले का पूरा फ्लेवर है इसके अंदर ही रहे।
और पूरा चिकन में आ जाए। तो देखिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। बहुत ही शानदार चिकन हमारा तैयार हुआ है और आप देख देख रहे हैं कि इसकी ग्रेवी भी खूब गाढ़ी मसालेदार बनी है, बहुत ही शानदार बनता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और इसको नान, चपाती, पराठा किसी भी चीज़ के साथ आप सर्व कर सकते हैं। जब भी आप पार्टी करें या कोई दावत करें उसमें ज़रूर बनाएं, मेहमान आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। और घर में बना के खिलाएं तो बार बार बच्चे कहेंगे कि इसको यही वाला चिकन बनाइए। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि कैसा बना। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें। और देखिए अब मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना जूसी चिकन अंदर तक इसके मसाला गया है और इसकी ग्रेवी भी कितनी थिक और शानदार बनी है। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकॉन को ज़रूर टच करें आगे के अच्छे अच्छे वीडियो को देखने के लिए। तो चलिए मैं आपसे फिर और वीडियो लेकर आपसे मिलूंगी, तब तक टेक केयर, बाय बाय।